Nehru Memorial का नाम बदलने पर आया कांग्रेस नेता राहुल गांधी का बयान, कहा उनकी पहचान उनके कर्म है, नाम नहीं। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने Nehru Memorial म्यूजियम का नाम बदलने पर प्रतिक्रिया दी है। गुरुवार को यानी कि आज उन्होंने कहा कि Nehru जी की पहचान उनके कर्म है, उनका नाम नहीं। राहुल गांधी का बयान उनके लद्दाख के दौरे पर रवाना होने से ठीक पहले आया है। बता दें कि स्वतंत्रता दिवस के मौके पर नई दिल्ली के तीन मूर्ति परिसर स्थित Nehru Memorial म्यूजियम का नाम बदलकर पीएम म्यूजियम एंड लाइब्रेरी कर दिया गया था। इस बारे में 15 जून 2023 को राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में हुई बैठक में फैसला लिया गया था, जिसे स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर औपचारिक रूप दिया गया। राहुल गांधी दो दिनों के लद्दाख दौरे के लिए निकल चुके हैं। वे दोपहर एक बजे लेह पहुंचेंगे। केंद्र शासित बनने के बाद राहुल गांधी पहली बार लद्दाख के दौरे में राहुल गांधी लेह और कारगिल जाएंगे। इस दौरान वे पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगे। सूत्रों के मुताबिक राजनीतिक कार्यक्रमों के अलावा राहुल लद्दाख में बाइक ट्रिप भी कर सकते हैं। राहुल गांधी की गैर मौजूदगी के कारण ही लोकसभा चुनाव तैयारी के सिलसिले में आज होने वाली बिहार प्रदेश कांग्रेस की बैठक भी टाल दी गई है। राहुल गांधी अपने दौरे में कारगिल भी जाएंगे, जहां अगले महीने हिल काउंसिल के चुनाव होने हैं। इस वजह से राहुल गांधी की यात्रा को काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। वे वहां पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं में जोश भरेंगे। कारगिल हिल काउंसिल के चुनाव के लिए कांग्रेस ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ गठबंधन किया है। वहीं अविश्वास प्रस्ताव पर जब राहुल गांधी संसद में बोल रहे थे, तब उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा की बात करते हुए कश्मीर तक की यात्रा का जिक्र किया था। तो लद्दाख के सांसद ने लद्दाख न आने की बात कही थी, जिस पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने जवाब दिया था कि जल्द ही वहां भी आऊंगा। साथ ही बता दें कि आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस का राष्ट्रीय नेतृत्व दिल्ली में सभी राज्यों के नेताओं के साथ अलग-अलग बैठक कर रहा है। इसी सिलसिले में गुरुवार को यानी कि आज दिल्ली में बिहार कांग्रेस की बैठक बुलाई गई थी। बिहार कांग्रेस के अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश सिंह, विधायक दल के नेता शकील अहमद खान समेत सभी पूर्व प्रदेश अध्यक्ष, पूर्व केंद्रीय मंत्री, पूर्व सीएलपी लीडर और अन्य सीनियर नेता दिल्ली पहुंच गए थे। पर बीते बुधवार शाम में नेताओं को बताया गया कि बैठक कैंसिल हो गई है। तर्क ये दिया गया कि हिमाचल प्रदेश की आपदा को लेकर कांग्रेस नेता राहुल गांधी गुरुवार को यानी कि आज वहां जा रहे हैं, इसलिए बिहार कांग्रेस की बैठक स्थगित की जाती है। वहीं कांग्रेस नेताओं के मुताबिक बिहार प्रभारी भक्त चरण दास और प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश सिंह ने बिहार कमेटी के सदस्यों के नाम अलग-अलग दिए हैं, जिस कारण मामला फंस गया है। हकीकत में कमेटी के गठन को लेकर प्रभारी दास और अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश सिंह में अभी तनातनी कायम है। कमेटी के नाम पर एक साथ सहमति नहीं होने से बैठक में बखेड़ा खड़ा हो सकता था। यह देखते हुए बिहार कांग्रेस की बैठक फिलहाल स्थगित कर दी गई है। अब कांग्रेस आला कमान पहले दोनों नेताओं को आपस में बैठकर कमेटी के नेताओं पर आपस में सहमति बनाने को कहेंगे, फिर बिहार कांग्रेस की बैठक होगी। दिल्ली पहुंचे बिहार कांग्रेस के नेताओं ने कहा कि बिहार कांग्रेस की बैठक कैंसिल होने की सूचना मिल गई है। कब तक बैठक होगी फिलहाल ये नहीं बताया गया है।